पूछा भगवान की भक्ति कैसे करनी चाहिए? ये दोनों ही सूत्र कमजोर हैं हमारे, चेला कम गुरु ज्यादा होते हैं। भगवान से मिलने के लिए तीन द्वार, प्रेम करो, जो जीव मेरी शरण में आ जाता है, मोह कपट छल छिद्र न, भगवान से मिलने का आखिरी द्वार है। भगवान की भक्ति सुनाई उन्हें। पूछा भगवान की भक्ति कैसे करनी चाहिए? याद रखिए मेरे भाई बहन, भगवान की भक्ति का एक ही सूत्र है, पूर्णतः भगवान पे भरोसा और पूर्णतः समर्पण। ध्यान देंगे मेरे भाई बहन, ये दोनों ही सूत्र कमजोर हैं हमारे, न तो उन पे भरोसा है और न हमारा समर्पण है। 100% समर्पण भी नहीं है, और भरोसा तो आप जानते ही कितना है हमें भगवान पे। लेकिन जिनको भरोसा है, जिनका समर्पण है, भगवान उनसे दूर नहीं है। भरोसा था सबरी माँ को अपने गुरुजी के वचनों पर, मेरे गुरुजी ने कह दिया है तो राम आएंगे, उससे पहले मेरे प्राण नहीं जा सकते। आज कितने चेला ऐसे हैं जिनको ऐसा भरोसा हुआ अपने गुरु की वाणी पर। आजकल तो गुरु चेला कम गुरु ज्यादा होते हैं। चेला बने 4 साल नहीं होते, उससे पहले 5वीं साल में तो गुरुजी को ज्ञान देने लग जाते हैं, गुरुजी थोड़ा ये सा और देख लो, ये थोड़ा कमजोर है आपका हिस्सा। आइडिया देना अगर उस डिपार्टमेंट में हो तो it's okay, लेकिन चेला बने रहो, और वो भी विश्वासी, फ्रॉड नहीं, फेक नहीं। Facebook पे व्हाट्सएप पे फेक सिस्टम चलता है, सनातन में फेक सिस्टम नहीं चलता है। भगवान के आगे कोई फेक सिस्टम नहीं चलेगा, वहां प्योर सिस्टम चलेगा। भगवान से मिलने के लिए तीन द्वार, ध्यान से सुनना, भगवान से मिलने के लिए तीन द्वार हैं। गोस्वामी तुलसीदास बाबा भगवान श्री राम जी से मिलने के लिए गए तो पहले द्वार पर देखा भयंकर भीड़ है, बहुत भीड़ है। तुलसीदास बाबा बोले यहाँ क्या है? वहां लिखा हुआ है, राम ही केवल प्रेम प्यारा, राम ही केवल प्रेम प्यारा, जान ले ओ जो जान निहारा, जान हो जो जान निहारा, राम ही केवल प्रेम प्रियारा, राम ही केवल प्रेम प्रियारा। द्वार पे लिखा है राम जी को बहुत प्रेम प्रिय है, बस प्रेम करो, राम जी को प्रिय है। तो वहां बहुत भीड़ थी, बहुत भीड़। तुलसीदास जी बोले बहुत भीड़ है पर सही है, राम जी को प्रेम प्यारा है और ये लोग तो राम से सब प्रेम करते हैं, तो ऑब्वियसली भीड़ तो है, तो जाना पड़ेगा आराम से, प्रेम से ही चलो। आगे आगे गए, दूसरे द्वार पर पहुंचे, वहां भी चकाचक भीड़ थी। वहां पहुंचे, वहां भी भीड़ की कोई कमी नहीं थी, वहां भी भीड़ थी। और वहां भी लिखा हुआ है जो जीव, वहां लिखा हुआ है, वहां प्रेम लिखा हुआ है, जो जीव मेरी शरण में आ जाता है उसे मैं स्वीकार कर लेता हूं। वहां लिखा हुआ दूसरे द्वार पे, तो वहां भी भीड़ बहुत थी। अब तीन गेटों के मतलब बाद में भगवान बैठे हुए हैं, दो गेटों पे खूब भीड़ है चकाचक, तीसरे गेट पर तुलसीदास जी वो भी पार करके गए। अब तीसरे गेट पर पहुंचे तो वहां कोई है ही नहीं, एकदम खाली। लोगों से पूछा ये कैसे संभव है भाई, इसी द्वार के बाद तो राम जी है, इसी द्वार के बाद तो फिर ये गेट खाली क्यों है? बोले ऊपर पढ़ो, शर्त क्या लिखी है, क्या लिखी है? मोहे कपट छल छिद्र न भावा, मोहे कपट छल छिद्र न भावा, निर्मल मन जन सो मोहि पावा, निर्मल मन जन सो मोहि पावा, मोहे कपट छल छिद्र न भावा, मोहे कपट छल
छिद्र न भावा।
क्या लिखा हुआ है? क्या लिखा हुआ है? मोह कपट छल छिद्र न, जिसका मन निर्मल है वही मुझे प्रिय है। अब बताओ भीड़ होगी वहां? भीड़ होगी उस गेट पे? खाली पड़ा हुआ है, आखिरी द्वार है, भगवान से मिलने का आखिरी द्वार है, इसके जस्ट भीतर ही भगवान बैठे हैं, लेकिन वो द्वार शून्य है।
शरणागति वाले द्वार पर भीड़ है, प्रेम वाले द्वार पर भीड़ है, लेकिन जहां नियम बता दिए गए वहां खाली है। क्यों? क्योंकि हम भगवान से तो मिलना चाहते पर निर्मल नहीं बनना चाहते। हम भगवान से तो मिलना चाहते पर कपट शून्य नहीं बनना चाहते। हम भगवान से तो मिलना चाहते हैं लेकिन छल युक्त होकर मिलना चाहते हैं, मुक्त होकर नहीं, छल मुक्त नहीं, कपट छल छिद्र न भावा, हम उसके साथ मिलना चाहते हैं। अच्छे अच्छों को निराशा लगती है। स्कूल जाते हो तो स्कूल ड्रेस होती है, किसी कंपनी में नौकरी करते हो, बैंकों में चले जाओ, बैंकों वालों ने भी अलग अलग ड्रेस कोड बना रखे हैं, हाँ या ना? भक्ति का भी ड्रेस कोड है, माथे पे तिलक, गले में कंठी, हाथ में कलावा, मुख में भगवान का नाम और पूर्णतः समर्पण, इसके अलावा कुछ नहीं। नो कपट, नो ईर्ष्या, नो काम, only on Ram, only on Ram.